हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो नीट यूजी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। जो भी स्टूडेंट्स neet ug 2023 में पार्टिसिपेट करने वाले हैं और मेडिकल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, तो गाइस सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस और डीम्ड यूनिवर्सिटी को लेकर। को गए तो गाइस मैं आपको बता दूँ, NMC बिल जो 2022 में लागू होना था और लागू होते होते एडमिशन अब कंप्लीट हो चुके हैं, कहीं भी लागू नहीं हो पाया है। ठीक है, क्योंकि जो आपके स्टेट्स थे, पर्टिकुलर स्टेट सभी अपने अपने स्टेट में अलग-अलग जो NMC बिल है अलग-अलग तरीके से लागू करना चाह रहे थे, लेकिन आ, उनके ऊपर स्टे लग चुकी। फोर चार से पाँच स्टेट ऐसे थे आ, जिनको परमिशन भी मिल चुकी थी, आ, लेकिन अब जो है उनके ऊपर स्टे लग चुकी, जिस वजह से 2022 में जो एडमिशन हुए उनमें NMC बिल किसी भी स्टेट के अंदर जो है लागू नहीं हुआ। एक्चुअल में NMC बिल क्या है, आपको क्या बेनिफिट है मैं आपको बता दूं, और सुप्रीम कोर्ट का क्या ऑर्डर जो है इस चीज़ को लेकर आया है, ये मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। क्या NMC बिल 2023 में लागू होगा, जो भी स्टूडेंट 2023 की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे उनको क्या NMC बिल से बेनिफिट होने वाला है, ये पूरी information up to date guys आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको नीट यूजी से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे वो एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड हो, चाहे वो वैकेंट सीट से रिलेटेड हो, official notice, result, cut off, councelling से रिलेटेड की पल पल की अपडेट टाइम टू टाइम आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। अब देखिए गाइस, मैं आपको बता दूं कि सभी जो स्टेट्स थे अपने अपने स्टेट में NMC बिल जो है लागू करने वाले थे 2022 में। ये मुद्दा वैसे चल बहुत पहले से रहा है, लेकिन अब जो फीस है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि नॉर्मल या गरीब स्टूडेंट जो है एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं। ठीक है, अच्छे मार्क्स होने के बावजूद भी वो एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि फ़ीस इतनी ज़्यादा है कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो गाइज़ ये जो मामला था सभी स्टेट्स अपने अपने स्टेट पर अप्लाई कर रहे थे, लेकिन अब स्टे लगने की वजह से 2022 में ये लागू नहीं हो पाया। अब बात करते हैं 2023 की। अब मामला कहाँ तक है, तो गाइज़ स्टे लग चुका है। आ, जो हाई कोर्ट है वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन सभी स्टेट्स मिलकर अब सुप्रीम कोर्ट में जो है दलील कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर। तो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आएगा और वो उनके बेसिस पर NMC बिल लगेगा। और सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट में एक केस पहले भी चला था, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन रहा है इस चीज़ को लेकर, तो गाइस सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जो जो कॉलेजेस है, ठीक है, उन कॉलेजेस में क्या क्या फैसिलिटीज़ है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या मतलब कौन सी फैसिलिटी जो है स्टूडेंट को प्रोवाइड करवाया जा रहा है, सब कुछ पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर को देखने के बाद ही कॉलेज की फ़ी जो है वो डिसाइड होगी। तो कुछ कॉलेजेस के अंदर जो फैसिलिटीज़ है वो कम है तो किसी के अंदर ज़्यादा है, इसलिए फ़ीस जो होती है वो किसी कॉलेज में कम होती है और किसी कॉलेज में ज़्यादा होती है। ये ऑल ओवर डिपेंड करता है फैसिलिटीज़ के ऊपर कि जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हो रहा है उस कॉलेज में कितनी फैसिलिटीज़ है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके बेसिस पर ही उसकी फ़ीस जो है डिसाइड की जाती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यही बोला था कि सभी स्टेट्स अपने अपने कॉलेज का डिसाइड कर लीजिएगा, आफ्टर that जो है उसके अकॉर्डिंग NMC बिल लागू होगा। तो एक बार देख लेते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन है क्या, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है अभी फ़िलहाल क्या है और क्या नोटिस जो है जारी किया है मेडिकल को, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ को लेकर। तो गाइस सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और डीम्ड यूनिवर्सिटी में 50 परसेंट सीटों की फीस सरकारी फीस के बराबर रखने के मुद्दे पर एनएमसी की ट्रांसफ़र याचिका पर नोटिस जारी किया है। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि ये जो नोटिस है ये 50 परसेंट सीटों का जो NMC बिल है वो क्या है, क्या बेनिफिट है 2023 में स्टूडेंट्स का, पहले ये मैं आपको क्लियर कर दूँ। तो गाइस NMC बिल है फ़ीस को लेकर, जो neet ug की जो मेडिकल कॉलेजेस की जो फ़ी है वो स्टूडेंट अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ज़्यादा फीस है। तो NMC बिल बोलता है कि जो सीटें होगी, जो प्राइवेट कॉलेजेस की सीटें होगी, उन प्राइवेट कॉलेजेस की 50 परसेंट सीटों पर जो एडमिशन होगा वो गवर्नमेंट सीट के फीस के इक्विवेलेंट होगा, मतलब आधी प्राइवेट कॉलेज की सीटें गवर्नमेंट के बराबर होगी, ठीक है। तो ये जो है NMC बिल के अंदर फैसिलिटी है, तो स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है जिस स्टूडेंट्स के मार्क्स ठीक ठाक आते हैं, ठीक है, और वो गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं तो वो एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है mbbs की कट ऑफ काफ़ी हाई जाती है। हाँ, अगर आप मैनेजमेंट कोटा की सीट लेते हैं तो एक अलग बात है, ओनली क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी आपका एडमिशन हो जाता है, लेकिन फ़ीस ही मैटर करती है, फ़ीस उसकी काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो 2023 में जो है NMC बिल सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर के अकॉर्डिंग ही आपका जारी होने वाला है। तो जस्टिस चंद्रचूड़ ने पिछली सुनवाई पर एनएमसी की ओर से पेश एडवोकेट गौरव शर्मा को ट्रांसफ़र याचिका दायर करने का सुझाव दिया था ताकि सुप्रीम कोर्ट इस संबंध में सभी मामलों को अपने पास स्थानांतरित कर सके या उन्हें समेकित कर दिल्ली हाई कोर्ट को भेज सके। मैं बता दूं आपको कि ये जो था पूरा मामला 50 परसेंट सीटों का, ये आपका चल रहा था सभी हाई कोर्ट्स के अंदर, अपने अपने स्टेट के हाई कोर्ट के अंदर ये मामला चल रहा था। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के पास ये मामला गया है और सुप्रीम कोर्ट ने बोला है जो भी जितने भी हाई कोर्ट वगैरह है जिनमें एक केस चल रहा है सभी कंबाइन करके मेरे पास डाल दें ताकि मैं उन सब चीज़ों को देखकर आफ्टर that जो है NMC बिल के ऊपर डिसीजन ले सकूँ, ठीक है। ये फुल इन्फॉर्मेशन थी। जैसे ही कोई और नई अपडेट आती है आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आपकी क्या राय है, NMC बिल लागू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, वो अपनी राय भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.